हेलो गाइज, आप सभी का मेरे एक और ब्लॉग में स्वागत है। मैं इस ब्लॉग में बात करने वाला हूँ siwan thawe siwan के बीच 18 जनवरी से शुरू होने वाली एक नई ट्रेन के बारे में। मैं इस वीडियो में आप सभी को उसके ठहराव, उसके टाइमिंग इत्यादि की पूरी जानकारी दूंगा। तो यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे वीडियो को लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और कुछ अधिक नए और रोमांचक वीडियो करने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। siwan thawe रेल सेक्शन पर यात्रियों की भीड़ को देखते हुए रेलवे ने 18 जनवरी से siwan thawe के बीच एक अनारक्षित स्पेशल ट्रेन चलाने की अधिसूचना जारी की है। तो मैं उस ट्रेन का ठहराव कहाँ कहाँ दिया गया है, उसकी टाइमिंग क्या है, उसमें कितने कोचेज हैं, ये सारी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो मेरा यह वीडियो अंत तक जरूर देखें। siwan thawe siwan अना-, अनारक्षित स्पेशल ट्रेन जो 18 जनवरी से चलेगी, इसका ट्रेन नंबर दिया गया है जीरो इक्यावन इक्यानवे जीरो इक्यावन बानवे। इसमें कुल 12 कोचेज सेकंड क्लास के होंगे और 2 एस एल आर के कोचेज होंगे और ये सारे कोचेज अनारक्षित होंगे, यानी कि इसमें आपको एक्सप्रेस ट्रेन का किराया लगेगा, जो कि कोविड के समय से ही रेलवे सवारी ट्रेनों में एक्सप्रेस ट्रेनों का किराया ले रहा है। और यह ट्रेन नंबर जब जीरो इक्यावन इक्यानवे siwan से चलेगी बारह बज के पैंतीस मिनट दोपहर को, और siwan कचहरी से ये गाड़ी बारह बजकर इकतालीस मिनट पर प्रस्थान करेगी। अमलोरी सरसर से बारह पचास में प्रस्थान कर हथुआ एक बज के दो मिनट से प्रस्थान कर thawe एक बजकर बीस मिनट पर पहुंचेगी और वापसी में यह ट्रेन जीरो इक्यावन बानवे बनकर thawe siwan thawe से दोपहर एक बज के पचपन मिनट पे प्रस्थान करेगी। हथुआ से दो बजकर नौ मिनट पर प्रस्थान करेगी। अमलोरी सरसर से दो बजकर बीस मिनट पर प्रस्थान करेगी और siwan कचहरी से दो बज के अट्ठाईस मिनट पर प्रस्थान कर siwan जंक्शन दो बज के पैंतालीस मिनट पर पहुंचेगी। siwan thawe रेल सेक्शन पर यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए यह ट्रेन कितनी फ़ायदेमंद होगी और इस ट्रेन के चालू हो जाने से कितने यात्री को फ़ायदा पहुंचने वाला।